चैनल। आज हम पढ़ने वाले हैं भारत के प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य एवं राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। इसका one liner question बताए गए हैं। इसमें भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट नैनीताल उत्तराखंड है। इसका पुराना नाम हेली नेशनल पार्क था, जिसकी स्थापना 1935 में की गई थी। इसके अलावा देश में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर के लेह जनपद में है। इसका नाम हिमिस है। जिम कॉर्बेट पार्क से रामगंगा नदी बहती है। भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश है। भारतीय पक्षी विज्ञानी और प्रकृतिवादी सलीम अली को बर्डमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। सलीम अली राष्ट्रीय पक्षी उद्यान जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में है। डाचीगाम सेंचुरी एकमात्र सेंचुरी है जहां कश्मीरी महामृग पाया जाता है। भारत प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण की स्थापना 1916 ईस्वी में की गई थी और इसका मुख्यालय कोलकाता में है। भारत वानस्पतिक सर्वेक्षण विभाग की स्थापना 1970 ईस्वी में की गई थी। इसका कोलकाता में है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह राज्य केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन्यजीव अभ्यारण्य है। मध्य प्रदेश में स्थित बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। उत्तराखंड के नंदा देवी के शिखर पर स्थित नंदा देवी नेशनल राष्ट्रीय उद्यान पार्क 1982 में राष्ट्रीय उद्यान बना। इस क्षेत्र के अंतर्गत फूलों की घाटी है, जहां किस्म किस्म के फूलों की छटा बिखरी हुई है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश नेपाल से अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। इसे 1977 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में शामिल मानस अभ्यारण्य असम राष्ट्रीय उद्यान देश का चर्चित टाइगर और एलिफेंट रिजर्व भी है। इसका नाम मानस उद्यान के पश्चिम से बहने वाली मानस नदी के नाम से पड़ा है। एक सींग का गेंडा अतिरिक्त यहाँ कई अन्य दुर्लभ जीव जंतु भी पाए जाते हैं। पेरियार अभ्यारण्य जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। एक सींग वाला गेंडा असम व पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। भारतीय गेंडे काजीरंगा अभ्यारण्य में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। विश्व वन्य जीव कोष का प्रतीक पांडा है। शेर परियोजना 1972 ईस्वी में शुरू की गई थी। बाघ परियोजना 1973 ईस्वी में शुरू की गई थी। घड़ियाल परियोजना 1974 ईस्वी में शुरू की गई थी। गेंडा परियोजना 1987 ईस्वी में शुरू की गई थी। हिमचीता परियोजना 1987 ईस्वी में शुरू की गई थी। मगर प्रजनन परियोजना 1975 ईस्वी में शुरू की गई थी।